हाय फ्रेंड, मेरा नाम आकाश है और आज के इस वीडियो में मेरे पास जो है वो M I redmi note five pro है गाइस, जिसमें कि वाटर लॉग्स हुआ था, किसी दुकानदार ने इसे रिपेयर किया। फ़ोन तो चालू हो गया है बट कस्टमर का कहना है कि उसका स्पीकर जो है वो वर्क नहीं कर रहा है। तो ये रिपेयर करने के लिए जो है वो मेरे पास आया है। स्टेप बाय स्टेप पूरे प्रोसीजर को फॉलो करेंगे, किस तरीके से रिपेयर करना है आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। विद सेमेटिक सारे पॉइंट्स ऑफ व्यू मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा, जिसकी हेल्प से आप किसी भी Redmi Note 5 सीरीज़ की जो है ना वो स्पीकर की प्रॉब्लम को जो है वो रिपेयर कर सकते हो। तो यहाँ पे हमें सबसे पहले जो है स्पीकर टिप्स पे वोल्टेज चेक करनी है। तो देखिए एक टिप्स पे 2.7 आ रही है और एक टिप्स पे कुछ भी नहीं आ रहा है, ठीक है। तो बीप की रेंज पे रखकर कॉल टेस्टिंग कर लेता हूँ मैं, ठीक है। अब बीप की रेंज पे रखकर मैंने इसकी कॉल टेस्टिंग की है तो यहाँ पे कोई भी रीडिंग जो है वो नहीं आ रही है, ठीक है। तो ऐसे में हो सकता है हमारा सब बोर्ड डैमेज हो या स्ट्रिप डैमेज हो। तो हम एक काम करते हैं, मदरबोर्ड को ओपन करते हैं यहाँ पे स्ट्रिप को, और इस जो स्ट्रिप होती है उसे ही चेक करेंगे तो हमें जो है वो पता चल जाएगा। यहाँ पे आप सेमेटिक की हेल्प ले सकते हो, क्योंकि अगर आपको ये नहीं पता कि कौन सा टिप्स स्पीकर का है, कौन सा माइक का है, कौन सा चार्जर का है, कौन सा हेडफोन का है, तो आप नहीं समझ पाओगे। तो ऐसे में हमारी हेल्प जो है वो करेगा सेमेटिक। तो सेमेटिक की इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, तभी जो है वह आप आसानी से लाइन को पता कर पाओगे कि कौन सा टिप्स जो है वो स्पीकर का है। या तो फिर आप कंटिन्यूटी करके चेक भी कर सकते हो, आपकी अपनी मर्ज़ी, बट अगर आपके पास सेमेटिक होगा तो काफ़ी हेल्प होगा। तो यहाँ पे हमने सेमेटिक में चेक कर लिया, ये जो टिप्स है सेकंड वाली ऊपर की और नीचे की, ये जो है स्पीकर पी और स्पीकर एन है, ठीक है। तो इस पर हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पे भी अगर आप देखो तो कोई कंटिन्यूटी की रीडिंग नहीं आ रही है। समटाइम आ रही थी और समटाइम नहीं आ रही थी, क्योंकि जब हमने फ़ोन को चेक किया है तो उस बेस पे मैं आपको बता रहा हूँ। अभी देखिए नहीं आ रही है। अगर वोल्टेज चेक कर ले, क्योंकि अभी स्पीकर इसका ऑन है, तो अगर मैं वोल्टेज चेक कर लेता हूँ तो देखिए वोल्टेज जो है वो 0.6, 0.5 ये रिफ्लेक्शन है। तो इतने में आपका स्पीकर जो है वो वर्क नहीं करेगा। कहीं ना कहीं आपको जो है वो 1.8 वोल्ट से ज़्यादा का वोल्टेज मिलेगा, तभी जो है वो आपका स्पीकर जो है वो वर्क करेगा, ठीक है। तो अब ये हमने चेक कर लिया, दोनों भी टिप्स से हमारी जो वोल्टेज है वो सफिशेंट नहीं है। जब हम बैटरी को निकाल के कॉल टेस्टिंग कर रहे हैं तो कॉल टेस्टिंग की रीडिंग भी जो है वो ओके है, लगभग साढ़े चार सौ पाँच सौ के करीब की रीडिंग होती है अमूमन फ़ोनों में एम आई के, ठीक है। इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि अगर आप किसी भी फ़ोन को रिपेयर करना चाहते हो और इस वीडियो को देख रहे हो तो आपको हेल्प जो है वो ज़रूर मिलेगी। तो यहाँ पे देखिए वही है 0.25, 0.3 रिफ्लेक्शन लगातार जो है वो होते आ रही है। तो अभी स्टेप बाय स्टेप हम क्या करेंगे, इसे मैंने थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड किया यहाँ पे, क्योंकि इसके पतरे को कट करते हैं और फिर चेक करते हैं कि एक्चुअल में प्रॉब्लम है कहाँ पे, क्योंकि जो वोल्टेज है वो स्ट्रिप पे ही नहीं बन रहा है तो ज़ाहिर सी बात है सेक्शन में कोई ना कोई प्रॉब्लम होगा। तो हम क्या करेंगे, इसके पतरे को हमने कट किया, ठीक है। पतरे का व्यूज़ मतलब प्रॉपर आपको दिख नहीं रहा होगा गाइस, उसके लिए सो सॉरी, बट किस तरीके से कट करना है आप एक हिंट ले सकते हो कि इस तरीके से हमने जो है वो यहाँ पे पतरे को कट किया। और मेरी सेपरेट वीडियो भी है, अगर आपको देखना है तो आप मेरे चैनल पे जाके सारी वीडियो देख सकते हो कि किस तरीके से पतरे को निकालना होता है, हिट करके या कटर के थ्रू भी आप निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखिए आसानी से पूरा पतरे को कट कर दिया और उसके बाद जो है इसे निकाल लिया है। अब निकालने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ तो बहुत सारे वाटर लॉग्स दिखे, जैसे कि ये देखिए 660 लगा हुआ है इसके ऊपर पीएमआई, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको वाटर लॉग नज़र आया। उसके अलावा रिंगर के पास भी काफ़ी वाटर लॉग्स था, ठीक है, जिसको मोबाइल मतलब अगर आपको थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन होगी तो पता चल ही गया होगा कि इसके अंदर दो पावर आईसी लगी हुई है। तो दोनों भी पावर आईसी के पास आपको जो है ना वाटर लॉग्स जो है वो देखने को मिले। यहाँ पे भी आप देखिए वाटर लॉग्स हैं, ठीक है। तो इस तरीके से अभी मैं आपको रिंगर सेक्शन पे भी दिखाता हूँ कि वहाँ पे भी देखिए ये रिंगर आईसी है, ठीक है, और ये पूरा सेक्शन है यहाँ पे। तो आपको यहाँ पे भी दिख रहा होगा कि जो वाटर लॉग्स हैं वो किस तरीके से हुए हैं। और मैं आपको सारे वोल्टेज भी बताता हूँ कहाँ कहाँ पे चेक करना है, कैसे अनेबल होती है। तो अपर साइड में आपको कॉइल दिख रही होगी, वहाँ पे एक कैपेसिटर मार्क है जहाँ पे आपको वोल्टेज जो है वो बैटरी मतलब वीपीएस से मिलता है। बाकी 1.8 का आउटपुट वोल्टेज आपको नीचे दो कॉइल लग गई हुई है उसमें आपको देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से आपको वोल्टेज चेक करना है। ये जो कैपेसिटर भी लगा हुआ है एक तरीके से सीरीज़ में लगा हुआ है इसमें, ठीक है। तो इसे अच्छी तरीके से क्लीन कर लेता हूँ मैं, क्योंकि वाटर लॉग्स हुआ है तो पूरा क्लीन करके हम चेक कर लेते हैं। और फिर किस तरीके से रिपेयर करना है आप वीडियो में बने रहो। काफ़ी लंबी वीडियो होगी, लेकिन मैं आपको पूरा पॉइंट ऑफ व्यू बताऊंगा कि किस तरीके से आप किसी भी फ़ोन की ट्रेसिंग करके आसानी से जो है वो प्रॉब्लम तक पहुंच सकते हो और उसे रिपेयर कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे ओवरऑल हम मतलब आपको दिख गया कि वाटर लॉग्स हैं और उसकी वजह से स्पीकर जो है वो वर्क नहीं कर रहा है। तो इतना मतलब आप लोग क्या करते हैं कि यहाँ तक कर लेते हैं, क्लीन करके देख लेते हैं। अब उन्हें वोल्टेज की इन्फॉर्मेशन नहीं होती, लाइनों के बारे में नहीं पता होता। तो जाहिर सी बात है अगर इतना करने के बाद हो गया तो ठीक है, नहीं हुआ तो कस्टमर को वापस दे देते हैं। तो इसीलिए अगर आप इस वीडियो को पूरा देख रहे हो तो आपको ये समझ में आएगा कि किस तरीके से जो है वो रिपेयर करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अच्छी तरीके से पूरा क्लीन कर लिया। अब जाहिर सी बात है अब इसे थोड़ा सा सुखा लेता हूँ, ठीक है। ब्लोअर की मदद से मैं इसे थोड़ा ड्राई कर लेता हूँ और ड्राई करने के बाद जो है मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से अब इसे चेक करना है। तो यहाँ पे वाटर लॉग्स हुआ है तो पहले तो आप साइड एंगल से जो है आईसी के नीचे चेक करो कि आपको थोड़े बहुत मतलब डस्ट नज़र आ रहे हैं या नहीं, वो सारी चीज़ें चेक कर लो। तो यहाँ पे मैंने साइड एंगल से देखा तो थोड़े बहुत डस्ट जो है वो नज़र आ रहे थे इसमें।
तो हमने इसे क्या किया, हीट किया। जाहिर सी बात है, अगर आप देखो सबका अपना अपना तरीका है, आ, लोग बोलेंगे मेरे लेवल पे आने के बाद भी अगर मैं ये काम कर रहा हूँ तो वो गलत है, लेकिन करते हैं कभी-कभी चीज़ें जो है वो आसान हो जाती हैं, यहीं पे ही काम हो जाता है। तो हमने क्या किया, इसे अच्छी तरीके से हीट दिया। हीट देने के बाद जो है वो चेक कर रहा हूँ मैं वोल्टेज को, तो अभी भी देखिए कोल्ड टेस्टिंग की रीडिंग आ रही है, ओके, बट हॉट टेस्टिंग की रीडिंग जो है वो नहीं बनती। यहाँ पे कोल्ड टेस्टिंग सिक्स फोर एटी फाइव है, मतलब ऑलमोस्ट ओके है, इतनी कोल्ड टेस्टिंग आपको जो है रीडिंग मिलनी चाहिए। उसके अलावा यहाँ पे मैं मतलब जो कंपोनेंट लगा हुआ है वी बैट के वोल्टेज मिलता है यहाँ पे, वी पी एच जिसे कि आप बोल सकते हो, क्योंकि पी एम आई के से आउटपुट जो बनता है वो यहाँ पे आता है। तो वो वोल्टेज जो है हमने चेक किया, कंटिन्यूटी चेक कर रहा हूँ उसकी लाइनों में लगे हुए, और आपका जो है सी पी यू से जो सिग्नल आता है, क्योंकि सिग्नल को हम ऑसिलेशन जो ऑसिलोस्कोप से ही चेक कर सकते हैं, ठीक है, डी एस ओ जिसे कहते हैं, ठीक है, डी एस ओ से ही चेक कर सकते हैं। तो अभी फ़िलहाल तो नहीं है मेरे पास, तो इसीलिए जो है मैं यहाँ पे डाटा की लाइन को भी जो है वो वोल्टेज के थ्रू ही चेक करने की कोशिश कर रहा हूँ। देखिए three point seven V P H आपको जो है वो मिल रहा है यहाँ पे, तो मतलब आईसी तक जो इनपुट वोल्टेज है वो प्रॉपर है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। आईसी का input voltage but IC function नहीं कर रही है और आउटपुट नहीं बना रही है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, आईसी को जो है वो एक बार फिर से जो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, बोर्ड को निकाल लेंगे फटाफट से ही, और उसके बाद जो है ना आईसी को निकाल के रिबॉल करेंगे, क्योंकि साइड एंगल से मुझे दिख रहा है कि उसके अंदर कचरा है, ठीक है। तो उस बेस पे जो है कार्बन लगा हुआ है, तो उसे जो है हम निकाल देंगे और उसके बाद जो है मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए अभी हमने साइड एंगल से इस तरीके से आपको देख लेना है और साइड से आपको जो है वो कचरा नज़र आएगा। तो मैंने इसे क्लीन भी किया और सारी चीज़ें की, बट काम नहीं हुआ। फाइनली हमें जो है वो इसे निकाल के रिबॉलिंग करके फिर से चेक करना पड़ा। तो यहाँ पे देखिए अभी हमने इसे रिबॉलिंग करके मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा कि किस तरीके से सेटअप करना है, क्योंकि अगर आप यहाँ तक वीडियो को देख रहे हो गाइस तो आप वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि एंड तक देखोगे तो जाहिर सी बात है कुछ ना कुछ सीख के ही जाओगे। तो इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूँ शुरू से कि एंड तक देखो। अब हम इसे जो है ना आईसी को निकाल लेते हैं। मैंने साइड से साफ़ करने की कोशिश की बट नहीं हुआ, तो अब इसे हम जो है वो निकाल लेते हैं।
इस आईसी को हीट देंगे। हीट आपको यहाँ पे छोटी आईसी है, जाहिर सी बात है एक जगह नहीं मारनी है। और हीट जो है वो आपको 350 के आसपास रखिए, क्योंकि कंपनी के थ्रू जो है वो पेस्टेड है। अगर आपने लगाई होती तो आप जो नॉर्मल मार्केट की पीपीडी होती है वो कम टेम्परेचर पे भी मेल्ट हो जाती है। तो इसीलिए जो है यहाँ पे मतलब आईसी को निकालना है और उसके बाद जो है देखिए ये मैं आईसी को मतलब अभी जो है वो क्लीन करके कोशिश कर रहा हूँ, बट ऐसा रिज़ल्ट नहीं मिला, ठीक है। तो फाइनली हमने निकाला है और किस तरीके से रिपेयर किया है वो आप वीडियो में बने रहोगे तो आपको देखने को मिलेगा। देखिए यहाँ से साइड एंगल से अभी भी दिख रहा है कि कचरा है। मैं कोशिश कर रहा था कि ऐसे निकल जाए, बट देखिए आप भी कर सकते हो, आपकी अपनी मर्ज़ी, लेकिन ऐसे में भी काम हो जाता है कभी-कभी, तो इसीलिए मैं ये ट्राई कर रहा हूँ। बट ऐसे इस फ़ोन के साथ वैसा कुछ हुआ नहीं। हमने इसे जो है वो रिबॉलिंग की, आईसी को निकाला, निकालने के बाद जो है वो फिर से रिबॉल करके लगाया। इसकी एक प्रिंट भी डैमेज थी, उस प्रिंट को भी हमने जो है वो बनाया। बनाने के बाद जो है वो स्पीकर वर्क किस तरीके से किया आप देखिए, एंड तक अगर आप देखोगे तो आप ट्रिक को समझ पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना मैं उसे चेक कर रहा हूँ बोर्ड को, बट वो रिज़ल्ट मिलता नहीं है, ठीक है। तो अभी जो है मैं आपको बताता हूँ कि किस तरीके से निकालना है। हमने क्या किया था, हिट करके थोड़ा सा पिंच किया, पिंच करने के बाद आईसी को थोड़ा हिलाया और हिलाने के बाद जो है ना चेक किया तो भी वोल्टेज जो है वो नहीं बन रहा था, ठीक है। तो अभी क्या करेंगे, अब हम इसे जो है वो निकाल लेंगे। निकालने के बाद जो है वो फिर से अच्छी तरीके से क्लीन करके और फिर से पेस्ट करेंगे और पेस्ट करने के बाद चेक करेंगे। तो आप देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको सेटअप कर लेना है और सेटअप करने के बाद हीट कीजिए। अब हीट करने के बाद इसे जब देखिए हीट करने के बाद कभी भी आईसी को खींचना नहीं है, नहीं तो उसके बॉल जो है वो डैमेज हो जाएंगे। खैर इस आईसी के भी बॉल डैमेज थे क्योंकि वाटर लॉक्स की वजह से एक जो बॉल था इसका वो पूरी तरीके से मतलब गल चुका था, ठीक है, कार्बन लग चुके थे अच्छा खासा, तो वो गल चुका था। तो यहाँ पे अभी हम इसे हीट कर रहे हैं। हीट करके जब ये पूरा मेल्ट हो जाए, आपको साइड से दिखे कि हाँ सारे कंपोनेंट मेल्ट हुए। और इस बात का भी ध्यान रखना है कि ज़्यादा हीट ना हो, क्योंकि बैक साइड में ही सीपीयू है, तो अगर ज़्यादा हीट कर दोगे तो वो भी प्रॉब्लम क्रिएट कर देगा। तो जब भी आप हीटिंग मारे अपने काम के तरीके को इस तरीके से बना लीजिए कि आप प्रैक्टिस कीजिए कि देखिए शुरुआत में हो सकता है कि प्रॉब्लम हो, आसानी से ना हो, बट अगर धीरे-धीरे आप करते रहोगे कोशिश ना तो परफेक्ट हो जाओगे, क्योंकि कोशिश जो है वो परफेक्ट बनाती है इंसान को। तो आपको भी कोशिश करते रहना है। और पूरा जो है देखिए यहाँ पे अभी हम मेल्ट हो रहा है, तो मेल्ट मैं यहाँ पे ज़्यादा हिट मार नहीं रहा हूँ क्योंकि बैक साइड में ही सीपीयू है, तो मैं पेशेंस रखा हूँ कि थोड़ा हिट मारने के बाद वो निकले और फिर आसानी से वो निकल जाए, तो हम उसे जो है वो रिमूव कर लेंगे। अगर ज़्यादा हिट मारता तो अब तक जो है वो निकल जाता, लेकिन मैं ज़्यादा हिट नहीं मार रहा हूँ क्योंकि एक छोटी सी गलती आपके काम को बहुत बढ़ा सकती है mobile repairing चिप लेवल की रिपेयरिंग पे। तो इसीलिए जो है इन बातों का ध्यान रखिए और उसके बाद जो है स्टेप बाय स्टेप प्रोसीजर को फॉलो कीजिए। जो मैं आपको ट्रिक्स दे रहा हूँ उस ट्रिक को अगर आप यूज़ करोगे और सेटअप करके काम करोगे तो आपको रिज़ल्ट जो है अच्छा खासा देखने को मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे वाटर लॉग्स हुआ है और ऊपर वाला जो थर्ड नंबर का पिन है, ऊपर से फर्स्ट लाइन में थर्ड नंबर, वो पिन पूरी तरीके से जो है वो गल चुका है। तो ये शोल्डर से आपको ना जब आप आईसी को निकाल मतलब बॉल को निकाला, आपने आईसी को उठा लिया, तो तुरंत आपको जो है ना ये क्लीन करना है। आप ठंडा करके क्लीन करोगे तो आपको थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, अगर आप तुरंत करोगे तो प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। आ, तो यहाँ पे देखिए अच्छी तरीके से क्लीन हो गया। अब डीसोल्डिंग वायर के थ्रू जो है वो थोड़ा सा पेस्ट लीजिए और उसके बाद यहाँ पे रफ करके अच्छी तरीके से क्लीन कर लीजिए। देखिए ये इस तरीके से मैं यहाँ पे क्लीन कर रहा हूँ, ठीक है। ऐसे आप भी क्लीन कीजिए। ये छोटी छोटी एकदम देखिए कभी भी आईसी लगाने के पहले जो है ना ये देख लें कि वो सरफेस दरदरा नहीं होना चाहिए। अगर वो दरदरा होगा तो आपकी आईसी परफेक्ट नहीं बैठेगी और आपको रिज़ल्ट जो है वो नहीं मिलेगा। तो इसीलिए आप ध्यान रखिए। और ये सब वीडियोस जो है ना गाइस देखिए कितने एंगल सेट करने पड़ते हैं कि कब शूट, देखिए कंटिन्यूसली नहीं होता। इस फ़ोन को बनाने में एक से डेढ़ घंटा लग गया होगा, लेकिन यहाँ पे आपको कम से कम टाइम में जो है वो मैं आपको व्यू दे रहा हूँ। तो कितनी चीज़ें कट करनी पड़ती है और जो है थोड़ा घुमा मतलब बैकग्राउंड को बंद करना पड़ता है, एंगल सेट करना पड़ता है, देखना पड़ता है कि हाँ जो मैं चीज़ें दिखाना चाहता हूँ वो एंगल में आ रहा है या नहीं। ये सब चीज़ें करता हूँ। तो प्लीज़ इतना सब करने के बाद भी अगर आप वीडियो को लाइक नहीं करोगे, कमेंट नहीं करोगे तो अच्छा नहीं लगता। क्योंकि अगर आपको पसंद आ रहा है, आपको कुछ भी जानना है या आपके पास भी कोई टॉपिक्स है, सजेशन है, तो आप कमेंट करो। आ, बहुत सारे लोग आज के डेट में YouTube Channel भी ओपन कर लिए, क्योंकि जाहिर सी बात है मैं बहुत पहले से हूँ तो बहुत सारे लोग जो है वो देखा मैंने YouTube Channel ओपन करके काफ़ी अच्छा कर रहे हैं। तो किसी को भी अगर कोलैब करना हो तो भी वो कमेंट करेगा, मुझे अच्छा लगेगा तो मैं कांटेक्ट करता हूँ। और जिसको भी, जो लोग ने भी अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया गाइस तो फॉलो कर लो, क्योंकि सॉफ्टवेयर से रिलेटेड या देखिए चीज़ें चिप लेवल की आसान नहीं है और आपको हर दिन कुछ ना कुछ सीखना ही पड़ता है, क्योंकि अगर आप देखो तो मैंने अबाउट सेक्शन में भी लिखा है कि आप जिस दिन इलेक्ट्रॉनिक को सीखना बंद कर दोगे तो उस दिन आप काम ख़त्म, मतलब आप समझ नहीं पाओगे। तो इसीलिए हर दिन आपको कुछ ना कुछ नया सीखना पड़ता है, कोई भी परफेक्ट नहीं होता। और मैं भी सीखता हूँ, आप भी सीखते हो, आप मेरी वीडियोस के थ्रू सीखते हो, मैं अपनी नॉलेज के बेस पे या कुछ चीज़ें मैं भी वीडियोस के थ्रू कभी-कभी नई-नई चीज़ें सीखता हूँ। तो ऐसा सब चल रहा है। तो जिनको भी अगर कमेंट करना हो या मुझसे जुड़ना हो तो वो नीचे कमेंट करेगा तो मैं उसे रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और गाइज़ यहाँ तक अगर वीडियो को आपने देखा है तो लाइक कर दीजिए। देखिए ये पॉइंट जो है वो डैमेज है, तो यहाँ पे इस पॉइंट को हमने बनाया और बनाने के बाद जो है वो इसे यहाँ पे स्क्रैच करके शोल्डिंग की हमने। शोल्डिंग करने के बाद जो है यहाँ पे आईसी को पेस्ट किया और आईसी को पेस्ट कर देखिए किस तरीके से किया है वो भी अगर आप देखिए। बहुत सारे लोग जो है वो मुझसे कमेंट में पूछते हैं कि आईसी उड़ जाती है, तो पेशेंस रखनी है आपको, एयर जो है अपने ब्लोअर का एकदम कम रखना है, रिवॉल्विंग किस तरीके से करनी है। देखिए छोटी आईसी रिवॉल्विंग करना आसान है, बट अगर आप प्रैक्टिस करते रहोगे तो यहाँ पे अच्छी तरीके से आपको क्लीन करना है। क्लीन करने के बाद देखिए अच्छी तरीके से क्लीन किया हमने एकदम प्लेन। एक दो बॉल कॉर्नर का छोड़ दीजिए ताकि वो स्टेंसिल में फंस सके, अगर थोड़ा दरदरा होगा तो अच्छा है, फंस जाएगा। और उसके बाद आप इसे रिबॉलिंग कीजिए। देखिए रिबॉलिंग उतने ही एरिया में करनी है, अगर आपके पास यूनिवर्सल स्टेंसिल है और इतनी छोटी आईसी को अगर आपको करना है तो इस तरीके से आप सेट कर लीजिए। सेट करने के बाद जो है वो यहाँ पे हमने सेट कर लिया। अब उसे एकदम कॉर्नर पे जो है वो एकदम टच कर देंगे और उस पर जो है पेस्ट लगाना है उतने ही एरिया में। कोशिश करनी है कि आप साइड में ना लगा दें। देखिए लग गया तो इट्स ओके, बट पूरी कोशिश करनी है कि एकदम उसी पे लगे, साइड में लग ज़्यादा लग जाएगा ना तो वो क्या करता है, जब आप आईसी पे हिट मारते हो तो वो बॉल बाहर आते हैं और वो फिर साइड वाले बॉल को भी खींच लेते हैं, जो बॉल आपने बनाया है उस बॉल को भी अपनी तरफ खींच लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे में जो है वो प्रॉब्लम हो जाती है, तो इसीलिए आप इन बातों का ध्यान रखिए। और यहाँ पे देखिए मैंने आईसी रिबॉलिंग पे भी वीडियो बनाई है। आप ये वीडियो आपको कैसी लगी है गाइज़ प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि काफ़ी मेहनत लगी है, काफ़ी एंगल से मैंने इसे शूट किया और उसके बाद जो है वो आप लोग को दिखा रहा हूँ। अगर मैं वीडियो नहीं बनाता तो इस फ़ोन को और भी जल्दी बना लेता, लेकिन आ, मैं वीडियो बना रहा था इसीलिए इस फ़ोन को बनाते बनाते डेढ़ घंटे लगभग लगे मुझे, ठीक है। और मैं आपको ये 22 मिनट में ही दिखा रहा हूँ क्योंकि जाहिर सी बात है उठना और दो तीन जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको सिखाना, ये सब चीज़ें बताना, तो उस बेस पे जो है धीरे धीरे करके जो है टाइम लग जाता है, ठीक है। तो मैंने फास्ट फॉरवर्ड की ये चीज़ें काफ़ी और कुछ जगहों पे आपको पॉइंट ऑफ व्यू दिया दी कि ये मैं इस तरीके से क्यों कर रहा हूँ। मैं चाहूँ तो ब्रश मार के भी पूरा क्लीन कर सकता हूँ, बट इसकी एक जो बॉल है ना वो बहुत नाजुक हो चुकी है। अगर मैंने ब्रश मारा तो तुरंत वो टूट जाएगी, तो इसीलिए मैंने उसे अच्छे तरीके से क्लीन किया। मतलब जो पॉइंट में कभी-कभी क्या होते हैं, एक दो मतलब एकदम बारीक वाले पीपीडी जो है वो जमा हो जाता है, तो वो क्या करता है, फैल जाता है। तो उसे इस तरीके से नोकी से क्लीन कर लिया मैंने। देखिए ऐसा आपको भी करना है, क्योंकि अगर वो ब्रश मारता तो वो बॉल पक्का ही निकल जाता, फिर ये आईसी ख़राब हो जाती। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। अब यहाँ पे हमने इसे पेस्ट कर दिया आईसी को। आईसी को पेस्ट करके अगर आप यहाँ पे देखो तो इस तरीके से सेटअप करना है। अभी आपके ब्लोअर का एयर एकदम ना के बरोबर होना चाहिए, एकदम कम होना चाहिए, आईसी आपसे उड़ेगी नहीं। अगर आपके एयर का ब्लोअर ज़्यादा होगा तो ब्लोअर का एयर ज़्यादा होगा तो आईसी उड़ जाएगी। तो इसीलिए जो है ना आ, ये यहाँ पे सेट कर लें। अभी देखिए ये सेट हो गया और एक मतलब थोड़ा सा रुक रुक के हिट मारे, क्योंकि अगर आप ज़्यादा हिट और अगर आपके आईसी ऐसे हिल गई है तो उसे मत हिलाइए। फिर अगर वो हिली नहीं है तो उसे हिलाना होता है। अगर वो हिल चुकी है, जैसे समझो प्लेस अपने आप ले ली, तो फिर उसे हिलाने का कोई लॉजिक नहीं। अब यहाँ पे हमने जो है वो स्पीकर कनेक्ट कर लिया, आप देखिए। और स्पीकर कनेक्ट करने के बाद अब जो है मैं आपको वोल्टेज चेक करा के दिखाता हूँ। तो यहाँ पे अभी इसमें स्पीकर में मैंने रिंगटोन प्ले किया और आप देखिए वोल्टेज कितना बन रहा है। अ, ये वोल्टेज बन रहा है यहाँ पे one point nine eight eight, one point eight के अबो, ठीक है। रिफ्लेक्शन है क्योंकि मेरे मीटर का बैटरी भी लो है, लेकिन 1.8 से ज़्यादा ही है। तो इतना अगर है तो आपका स्पीकर जो है वो बजेगा और साउंड जो है वो प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो ये देखिए 1.89, ये 1.8, तो रिफ्लेक्शन है, बट आप ये समझ चुके होंगे पहले यहाँ पे 0.0 कुछ समथिंग आ रहा था, अभी ये ओके कंडीशन है। तो इस तरीके से आपको स्टेप बाय स्टेप रिपेयर करना है। अब इसे फटाफट से फिटिंग कर देता हूँ मैं आपको, और उसके बाद मैं आपको इसके साउंड्स जो है वो दिखाता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने पूरे पॉइंट ऑफ व्यू दिए कि किस तरीके से आपको ट्रेसिंग करनी है, काम करना है, सेमेटिक इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए आपके पास, आपको पता होना चाहिए रिंगर सेक्शन कहाँ है। रिंगर सेक्शन अगर एक फ़ोन के बारे में पता चल गया तो उस सीरीज़ में या वो आईसी किसी भी फ़ोन में लगी हो, आप उसी बेस पे जो है वो रिपेयर कर सकते हो, क्योंकि एक्सपीरियंस लेना ज़रूरी होता है। अब यहाँ पे हमने पहले ही एम आई ए वन में रिपेयर किया था शायद, तो उसी बेस पे इसकी सर्किट को समझा है और सेमेटिक भी है हमारे पास। तो यहाँ पे आपको साउंड दिख रहा होगा, सुनाई दे रहा होगा।
तो होप सो गाइस कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियोस बनाते रहता हूँ, ठीक है। Thank you.